हेलो एवरीवन, वेलकम. आज की क्लास में डिस्कस करेंगे लॉ ऑफ डिमांड के एक्सेप्शंस को। लास्ट क्लास का कंटिन्यू पार्ट है ये और आज के क्लास को हम कंटिन्यू करने वाले हैं लास्ट क्लास के एज अ कंटिन्यू पार्ट से। लास्ट क्लास में जहां हमने डिस्कस किया था लॉ ऑफ डिमांड को, जहां पे बात किया कि लॉ ऑफ डिमांड के मीनिंग के बारे में, जो कि इनवर्स रिलेशनशिप को दिखाता है between the price and quantity demanded. साथ ही साथ हम लोगों ने देखा लॉ ऑफ डिमांड के एजम्पशंस क्या-क्या हैं और लॉ ऑफ डिमांड के एजम्पशंस के बाद हम लोगों ने उसको एक्सप्लेन किया था टेबल एंड डायग्राम बनाकर। फिर हम लोगों ने लास्ट किया हुआ था अपने टॉपिक को, uh, with the causes of law of demand के साथ कि लॉ ऑफ डिमांड के कारण क्या है, क्यों हमें इनवर्स रिलेशनशिप देखने को मिलता है between the price and demand. तो उसके अंदर भी हम लोगों ने कुछ पॉइंट्स में उसके कॉजेस को डिस्कस किया था। इससे पहले आज के क्लास को शुरू करूं, आप ये बात समझ लें कि लॉ ऑफ डिमांड के कॉजेस आपके सेम होंगे अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि why there is inverse relationship between the price and demand. अगर आपसे डायरेक्टली ये पूछा जा रहा है तब भी आप वही पॉइंट्स लिखेंगे, वो से, वही उसके सेम आंसर्स में आ जाएंगे। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है कि डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों होता है, why a demand curve slopes downward, तो उसके पीछे के भी वही कारण होंगे जो हमने लॉ ऑफ डिमांड के कारणों में पढ़ा है। तो रीजन सबके सेम होंगे क्योंकि मतलब सेम निकलता है। ओके, डाउनवर्ड स्लोपिंग का मतलब ही है inverse relationship. Inverse relationship between price and demand ही हम डिस्कस कर रहे हैं लॉ ऑफ डिमांड के अंदर। तो अगर हमने एक बार में कॉजेज लिख लिया, सेम कारण आपके अलग-अलग तरह के सवाल में भी इस्तेमाल हो जाएंगे। तो चलिए आज के क्लास में हम एक्सेप्शंस डिस्कस करेंगे, बात करेंगे कि लॉ ऑफ डिमांड के एक्सेप्शंस क्या-क्या हैं। तो देखिए क्या है लॉ ऑफ डिमांड तो कह रहा है कि इनवर्स रिलेशन होता है भाई बिटवीन प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड, बट एक्सेप्शंस की बात करें तो एक एज अ जनरल रूल हम ये बात समझ चुके हैं कि यस, प्राइस के बढ़ने पर क्वांटिटी डिमांडेड घटती है और प्राइस के घटने पर क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ती है। ये बात तो हमें पता लग गई है।
लेकिन कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिलता है कि प्राइस बढ़ी और साथ में डिमांड भी बढ़ गई, या फिर प्राइस घटी तो उसके साथ साथ डिमांड जो है, क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो भी घट गई। तो अगर इस तरह की कोई स्थिति है जहाँ पे प्राइस के बढ़ने के साथ साथ क्वांटिटी डिमांडेड भी बढ़ जाए या प्राइस के घटने के साथ साथ क्वांटिटी डिमांडेड भी घट जाए, तो उसे ही हम exceptions of law of supply कहेंगे और उसी तरह के टर्म्स को हम लोग इस टॉपिक के अंदर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले पॉइंट में, इसको भी हम कुछ पॉइंट्स के साथ पढ़ते हैं। सबसे फर्स्ट पॉइंट जो है जहाँ पे लॉ ऑफ सप्लाई काम नहीं करेगा वो है गिफन गुड्स। सबसे फर्स्ट जहाँ पे आपका लॉ ऑफ सप्लाई काम ही नहीं करेगा वो है गिफन गुड्स। अब गिफन गुड्स होते क्या हैं तो ये समझोगे। These are special kind of inferior goods on which the consumer spends a large part of his income and their demand rises with an increase in price and demand falls with decrease in price. Okay? Giffen goods जो हैं ये आपके स्पेशल टाइप के गुड्स होते हैं। अब स्पेशल टाइप के गुड इसलिए इनको कहा जा रहा है, स्पेशल गुड्स इसलिए कह रहे हैं because ये ऐसे गुड्स हैं जिसकी डिमांड को इंक्रीज किया जाता है जब इसकी कीमत बढ़ती है, प्राइस बढ़ता है तो डिमांड बढ़ता है, और अगर इसकी कीमत कम होती है तो डिमांड जो है वो भी कम होता है। तो इस तरह के गुड्स को हम गिफेन गुड्स कहते हैं। और गिफेन गुड्स के केस में लॉ ऑफ डिमांड काम नहीं कर रहा। आप देख सकते हो प्राइस के बढ़ने पे डिमांड बढ़ रहा है और प्राइस के घटने पे डिमांड घट रहा है। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझो, इन आवर कंट्री, हमारे देश में क्या होता है कि जो प्राइसेस होते हैं आपके, अ, कोर्स सीरियल्स जैसे कि ज्वार हो गए या बाजरा हो गए, तो इनकी कीमत जब कम होती है तो कंज्यूमर्स जो हैं वो इस तरह के गुड्स को परचेज नहीं करते हैं। ठीक है, अगर जैसे एग्जाम्पल में मैं आपको बता रही हूँ, मान लो ज्वार है या बाजरा है, तो कंपैरेटिवली क्या होता है कि इनकी कीमत जो है वो कम होती है। तो जब इनकी कीमत कम होती है तो लोग इस तरह के गुड्स के डिमांड को घटाते हैं और इनकी जगह पर लोग राइस या वीट इस तरह के अनाज का डिमांड ज़्यादा करते हैं। ठीक उसी तरह से जब इस तरह के गुड्स की डिमांड कीमत बढ़ती है तब क्या होता है कि लोग जो हैं वो ऐसे गुड्स को डिमांड ज़्यादा करते हैं। तो यहाँ पे हमारा लॉ ऑफ डिमांड काम नहीं करता क्योंकि प्राइस और डिमांड के बीच में डायरेक्ट रिलेशनशिप देखने को मिलता है। इस फेनोमेना को, ये जो डिमांड बढ़ता है due to rise in price और डिमांड घटता है due to fall in price, इसको हम एक टर्म के नाम से जानते हैं जिसको हम कहते हैं गिफेन पैराडॉक्स। इसे ही हम कहते हैं गिफेन पैराडॉक्स, गिफेन विरोधाभास। ठीक है, गिफेन गुड्स का नाम गिफेन गुड्स इसलिए पड़ा क्योंकि इस तरह के गुड्स को, अ, जो है वो दिया गया था। इसके कॉन्सेप्ट को सबसे पहले गिफेन गुड्स की जो चर्चा की गई थी वो गिफेन नामक अर्थशास्त्री के द्वारा की गई थी, इसलिए इकोनॉमिस्ट के द्वारा की गई थी। इसलिए इस तरह के गुड्स जिनके प्राइस के बढ़ने पर डिमांड बढ़े और प्राइस के घटने पर डिमांड घटे, उन्हें गिफेन गुड्स के नाम से जाना जाने लग गया। और इस तरह के गुड्स के केस में क्या होता है कि आपका जो, अ, लॉ ऑफ डिमांड है वो काम नहीं करता। अच्छा, इकोनॉमिस्ट का पूरा नाम है sir Robert Giffen. Giffen goods के कॉन्सेप्ट को दिया गया था सर रॉबर्ट गिफेन, जो कि इनके द्वारा दिया गया था, इसलिए ऐसे गुड्स को गिफेन गुड्स के नाम से जाना जाने लग गया। इन्हीं के नाम से इस तरह के गुड्स को कैटेगराइज कर दिया गया है। और ये गुड्स सबसे पहला एक्सेप्शन है आपके लॉ ऑफ डिमांड का। लॉ ऑफ डिमांड में ये गुड काम नहीं करते हैं। अब नेक्स्ट पे बात करो तो जैसे कि अगला एक्सेप्शन जो है वो हो जाएगा आपका स्टेटस सिंबल गुड्स। देखिए, वैसे गुड्स जिनका इस्तेमाल स्टेटस को दिखाने के लिए करते हैं, स्टेटस सिंबल गुड्स, मतलब बात करते हैं कि हम अपने समाज में अपने आप को ऊंचा दिखाने के लिए या दूसरे लोगों से बेहतर दिखाने के लिए, अमीर दिखाने के लिए कुछ गुड्स का ना इस्तेमाल करते हैं। और वैसे गुड्स के केस में प्रेस्टीज वगैरह को बताने के लिए जो प्रेस्टीजियस गुड्स होते हैं उस तरह के गुड्स को हम स्टेटस सिंबल गुड्स कहते हैं। और ऐसे गुड्स में आपके लॉ ऑफ डिमांड को देखा नहीं जाता है या वो एप्लीकेबल नहीं होता है। किस तरह के प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं हम अपने स्टेटस को बताने के लिए? तो जैसे कि आपके हो गए डायमंड, गोल्ड, एंटीक पेंटिंग्स, तो इस तरह के जो आपके गुड्स हो गए ये आपके कहलाते हैं, अ, स्टेटस सिंबल गुड्स। और इस तरह के जो गुड्स हैं इनके केस में लॉ ऑफ डिमांड काम नहीं करता। कहने का मतलब है कि डायमंड वगैरह है, या गोल्ड है या आपके एंटीक पेंटिंग्स वगैरह का नाम लिया, तो इस तरह के गुड्स में लॉ ऑफ डिमांड काम नहीं करता। यानी कि अगर प्राइस कम होता है तो डिमांड बढ़ेगा या फिर प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड कम होने लग जाएगा। देखिए ऐसी बात नहीं है। जो सोसाइटी है उसमें कई तरह के लोग हैं, हाँ रिच क्लास है, मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल, मिडिल क्लास है, और इंडिया जैसी कंट्री में मोस्ट ऑफ पीपल जो हैं वो middle class and lower middle class से बिलोंग करते हैं। आपको बहुत थोड़ा प्रपोर्शन मिलेगा लोगों का जो रिच क्लास से बिलोंग करते हैं। तो क्या होता है कि जो आपके रिच, अ, सेक्शन के लोग हैं उनके द्वारा इस तरह के गुड्स को जनरली डिमांड किया जाता है और वो इस तरह के गुड्स का डिमांड हर केस में करेंगे। मतलब प्राइस अगर नहीं भी कम हुआ है तब भी वो क्या करेंगे, जनरली इस तरह के गुड्स की कीमत कम नहीं होती है। तो कीमत अगर कम नहीं है, कीमत बहुत ज़्यादा है, तब भी वो क्या करते हैं, इस तरह के प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ाते हैं, क्योंकि उनको अपना स्टेटस को मेंटेन करना है, अपनी, अपनी समाज में प्रतिष्ठा को बनाए रखना है कि हम बहुत अमीर हैं। तो अमीरी दिखाने के लिए जो है आप जिस तरह के वस्तुओं का इस्तेमाल करोगे उस, उन वस्तुओं में आपका लॉ ऑफ डिमांड काम नहीं करेगा, क्योंकि इस तरह के गुड्स का डिमांड हमेशा होगा, इधर प्राइस हाई होगा और लो होगा। उसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट में एक्सेप्शंस में आ जाएगा आपका अगला एक्सेप्शन है फियर ऑफ शॉर्टेज। देखिए फियर ऑफ शॉर्टेज में क्या है कि अगर एज अ कंज्यूमर आपको लग रहा है कि कोई प्रोडक्ट है और मार्केट में वो प्रोडक्ट शॉर्ट करने वाला है, उसकी कमी हो जाएगी, आगे नहीं मिलेगी, तो उस स्थिति में आप ये नहीं देखोगे कि प्राइस कम है या प्राइस ज़्यादा है, आप बस उसके डिमांड को बढ़ा दोगे। जैसे अभी लॉकडाउन कोविड का टाइम चल रहा है, फर्स्ट लॉकडाउन जब लगा था then उस वक्त लोग बहुत पैनिक हो गए थे और उस स्थिति में लोगों ने क्या किया था कि ये कहीं से एक रूमर काइंड ऑफ थिंग आया कि, अ, चीज़ें नहीं मिलेंगी या दुकानें बंद हो जाएंगी, तो लोगों ने क्या करा कि बिल्कुल मार्केट की तरफ टूट पड़े और लोग चले गए बाजार में और बहुत सारी चीज़ों को एक साथ स्टॉक करके रखने लग गए। वहाँ पे जो लोग मार्केट की तरफ भाग रहे थे और हम लोग सब भाग रहे थे, तो हम लोगों ने ये नहीं देखा कि कीमत कम है कि कीमत ज़्यादा है। हमें ये पता था कि भैया शॉर्टेज होने वाला है, सामान जो है वो ले आओ मार्केट से। तो एक फियर ऑफ शॉर्टेज की वजह से हमने ये कंसीडर नहीं किया कि मार्केट में प्राइस कम होगी तभी डिमांड बढ़ाएंगे, हमने डिमांड बढ़ा दिया, इवन प्राइस जो है वो अनचेंज्ड रहा या प्राइसेस ज़्यादा हो गए, क्योंकि जो बेच रहे थे उनके भी दिमाग में था कि हाँ शॉर्टेज हो जाएगा तो जो थोड़े बहुत है चीज़ें उसी को हाई प्राइस पे बेच दो, तो उन्होंने प्राइस बढ़ा दिया और हमने डिमांड बढ़ा दिया। यहाँ पे कहीं पे भी लॉ ऑफ डिमांड काम नहीं किया, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड तो कहता है higher the price lower the demand and lower the price higher the demand, but in case of fear of shortage हम भूल जाते हैं लॉ ऑफ डिमांड को और हम बिल्कुल हायर प्राइस पे हायर डिमांड करते हैं, लोअर प्राइस की तो खैर कोई बात ही नहीं होती है।